रूस जहां यूक्रेन में घुस कर लंबी दूरी के हथ्यारों के इस्तमाल के अनुमती मांगता रहा है मगर बीते दिनों इस पर चर्चा तेज हो गई कि पश्चमी देश जल्द ही यूक्रेन को हरी जंडी दिखा सकते है मगर यूएन ने इस पर कड़ा एतराज जिताते हुए पश्चमी देशों की कड़ी फटकार लगाई है यूएन ने कहा कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो यूक्रेन में युद्ध कभी खत्म नहीं होगा युद्ध रोपने के दुशा में उठाय जाने वाले सभी कदम धरे के धरे रह जाएंगे यूएन महासचीफ के प्रवक्ता स्टीफन दुजारिक ने अमेरिका और ब्रिटेन की ओर से यूक्रेन को रूस में गहराई तक हमला करने के लिए पश्चमी हत्यारों का उप्योग करने की अनुमती दिये जाने के बाद एक बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा कि हम जो बयानबाजी सुन रहे हैं वह एक और संकेत है कि हम इस संगर्ष के अंत की ओर नहीं बढ़ रहे हैं परमाडू हत्यारों के इर्द गिर्द बढ़ती बयानबाजी चिन्ता जनक है वहीं यूएन में इजूमी नाकामित्सू ने कहा हत्यारों और गोलाबारूत का कोई भी हस्तान तरण अंतराष्ट्रिय कानून धाचे के अनुरूप होना चाहिए कई देश मानवरहित विमान, बैलिस्टिक मिसाइल और गोलाबारूत जैसे हत्यारों को रूसी सेना को ट्रांसफर कर रहे हैं इन हत्यारों का इस्तमाल भी किया गया है और यूक्रेण में इस्तमाल कियो जाने की संभाव ना है यूएन संघर्श की शुरुआत से ही क्लस्टर हत्यारों के इस्तमाल और ट्रांसफर से जुड़ी रिपोर्टों पर गहरी चिंता जता चुका है लोगों को गैर जरूरी कश्ट या चोट पहुचाने से रोकने के लिए नागरिकों की सुरक्षा के लिए नियमों का मानना जरूरी है युवन के मानवादिकार उच्चा युक्त कार्याले ने बताया कि इस युद्ध में अब तक युक्रेन में 11,700 से ज़ादा नागरिकों की मौत होई है जबकि 24,600 से ज़ादा नागरिक घायल हुए है वहीं 2027 में जुलाई के बाद अगस्त महिना दूसरा सबसे ज़ादा नागरिक खताहतों वाला महिना रहा जिसमें युक्रेन में कम से कम 184 नागरिक मारे गए और 856 घायल हुए इजूमी नकमित्सु ने रूस को भी लतार लगाते हुए कहा कि रूस की ओर से मानव रहित हवाई वाहनों और मिसाइलों के इस्तमाल से युक्रेन में नागरिकों को ज़्यादा नुक्सान पहुचा है साथ ही नागरिक बुन्यादी धाचे भी तबाह हुए है रूसी राज़दूद वसीली ने विंजिया ने कहा कि युक्रेनी से नारा सानी का इस्तमाल कर रही है यदी पश्चमी देशों ने लंबी दूरी के हत्यारों के स्तमाल पर लगिप तबंदों को उताने का पहसला दिया तो इसका मतलब ये होगा, कि उस वक्ट से नाटो देश रूस के साथ सीधा यूद करेंगे. पर लेका होग त पत ré도, आप शत्रां के साथ से वन्या सीधा ये होगा, कि शनो сे लाक्रा, कि इसल गाल, कि ए सीधान, वो की वाला कि उत्का IS, तो छामनों, कि बाला का ये रा ये तो श्का जी लोगगे जा़्ज करेंगे ऑ 올 knots दो ररेखी, एक बान Речь идет не о том, чтобы разрешать Киеву бить дальнобойным оружием по всей территории России, а о принятии решений по целям для ударов непосредственно на Западе. То, что украинские националисты формально будут нажимать кнопку, роли не играет. НАТО станет непосредственной стороной военных действий против ядерной державы. Думаю, не надо объяснять, какие это может иметь последствия. Согласие и под руководством Вашингтона и Лондона систематическое применение отравляющих веществ и химии. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова झाल झाल